एक 16 साल की बच्ची के साथ एक बाबा जबरदस्ती करता है। दिल्ली के अंदर 2013 के अंदर ये केस दर्ज होता है। उसके बाद उस बाबा को गिरफ्तार कर लिया जाता है और पूरे पांच साल तक जोधपुर में केस चलता है। जो लड़की 16 साल की थी वो अब 21 साल की हो चुकी है। लड़की की तरफ से जो बंदा लड़ रहा है उसका नाम है पूनम चंद सोलंकी, पीसी सोलंकी। पीड़िता, पीड़िता के परिवार, पीड़िता के लिए लड़ रहा वकील और वकील से जुड़ा हर व्यक्ति अपनी जान का खतरा लिए घूम रहा है और पूरे पांच साल तक इस जान के खतरे से जूझते हुए उस केस को लड़ा और जीता जाता है। movie के मेकर्स ने साफ साफ ये बात नहीं कही है कि आसाराम बापू के केस पर बनी है, लेकिन movie का traler देख के कोई भी आसानी से बोल सकता है कि हाँ ये आसाराम बापू के केस पर ही बनी है। बहुत ही फाइन एक्टर Manoj Bajpayee ने उस वकील का रोल प्ले किया जिसने अकेले ने अपनी जान का जोखिम रखते हुए इस केस को लड़ा। आज ये movie रिलीज हुई है जी फाइव प्रीमियम पर, जिसका नाम है sirf ek banda kaafi hai. movie बहुत ज्यादा सेंसिटिव है क्योंकि जब ये केस सामने आया था असल जिंदगी में तब भी बहुत ज्यादा अफरा तफरी और कंट्रोवर्सीज इस देश में क्रिएट हुई थी। बाबा के सपोर्टर्स बहुत ज्यादा थे और ऊपर से ज्यादा बहुत ही ताकतवर लोग भी थे। बहुत सारी भोली भाली जनता के लिए वो भगवान थे, इवन आज भी हैं। उस टाइम पे इस केस की वजह से धार्मिक हिंसा फैलने का बहुत ज्यादा चांस था। हालांकि उस लेवल का खतरा आज के टाइम पे नहीं है, लेकिन फिर भी ये movie कहीं ना कहीं धर्म के परसेप्शन से देखा जाए तो बहुत सेंसिटिव है। लेकिन इसी चीज को movie के राइटर्स ने बहुत ही मैच्योरली डील किया है। मैं बहुत इंप्रेस हूं इस चीज से। movie को लिखने का अंदाज कुछ इस तरीके से कि हमें हर चीज फील भी होती है और एक एक शब्द बहुत बहुत मायने रखता है। राइटिंग के अंदर एक सीन दिखाया गया कि जब आसाराम बापू की गिरफ्तारी हुई थी तब खुद पीसी सोलंकी यानी जो वकील है जिसके ऊपर movie बनी, उसकी जो अम्मा यानी उसकी खुद की माँ है, वो शुरुआत में कहती है कैसे सच्चे और भले आदमी को आजकल लोग जीने नहीं देते, उन पे गलत गलत आरोप लगाते हैं। लेकिन जब केस खुद पीसी सोलंकी के पास आ जाता है तब वही अम्मा अपने बच्चे का सपोर्ट करती है। वो कहती है कि जाओ और केस जीत के आओ। इस सिनेरियो में राइटर ने सोसाइटी के उस पहलू को दिखाया है कि हाँ, बिना जाने पहचाने काफी सारे लोग हैं वो किसी को भला आदमी मानते हैं, ये उनकी भलाई है, लेकिन जैसे ही हकीकत उनके सामने आती है वो उससे मुंह नहीं फेरते और जमकर उसका विरोध करते हैं। दूसरा डायलॉग आता है कि बाबा के समर्थन में जो वकील होता है वो बोलता है कि महान गुरु और सनातन धर्म की इज्जत पर लांछन नहीं लगने देगा। वकील के इस डायलॉग में बहुत गहराई है। जब बाबा के पास सारे हथकंडे अपनाने के बाद भी उसका कोई बचाव नहीं हो रहा था तो आखिर में वकील ने सनातन धर्म को और बाबा को एक समान खड़ा कर दिया कि बाबा की बुराई सनातन धर्म की बुराई, बाबा को सजा सनातन धर्म को सजा, इनकी आस्था को तोड़ना मतलब सनातन की आस्था को तोड़ना। और उस सेंसिटिव पॉइंट का बहुत ही बढ़िया तरीके से सनातन के ही जवाब में Manoj Bajpayee ने जवाब दिया था। मन तो बहुत कर रहा है कि मैं वो जवाब यहाँ पे सुना दूं, पर movie देखने के लिए छोड़ो भाई। इसी तरह के बड़े बड़े डायलॉग्स के साथ movie जब और आगे बढ़ती तो movie में और भी डायलॉग्स आते हैं कि हमारे यहाँ के कानून के हाथ इतने लंबे नहीं है कि अमेरिका तक पहुंच जाए। यहाँ पे कानून की बुराई नहीं बट कानून की लिमिटेशंस बताई जा रही हैं कि कैसे उस कानून का सहारा लेके अपराधी इस देश के बाहर जाता है और उसके बाद वो ही कानून लाचार हो जाता है उस अपराधी को वापस लाने में। movie की सबसे बड़ी उपलब्धि ये है कि movie कहीं भी उन लोगों को मौका नहीं देती है जो सनातन धर्म को नीचा दिखाना चाहते हैं। लोगों को एक भी मौका ये नहीं देती कि पूजा और विश्वास के नाम पे लोगों को ठगा जाता है सनातन के अंदर, बल्कि movie में समझाया गया है कि कैसे सनातन धर्म असलियत में क्या है और इन लोगों ने क्या कर रखा है। हालांकि movie के मेकर्स ने यह कह के कंट्रोवर्सी से पल्ला झाड़ दिया कि देखो भैया, ये रियल इवेंट्स जो हैं उनका एक ड्रामाटाइजेशन है, नाटकीय रूपांतरण है और पूरी तरीके से फिक्शनल है। लेकिन आप जानते हो, मैं जानता हूं कि बंदा वकील का नाम तक नहीं बदला, साल नहीं बदली, जजमेंट का दिन नहीं बदला, तो कहां से ये अलग केस है उससे कोई भी पहचान लेगा। अब ये देखो, ये सच है कि नाटकीय रूपांतरण हुआ है, लेकिन एग्जैक्ट रियल केस क्या है, sirf ek banda kaafi hai movie के पीछे, चलो वो आपको बताता हूं। 2013 के अंदर 16 साल की लड़की जो कि उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर से बिलोंग करती है, वो आशाराम बापू के ऊपर एक इल्जाम लगाती है कि इसने मेरा रेप किया है 15 अगस्त की रात को मनई गांव के आश्रम के अंदर, जो कि जोधपुर के पास है। उसी महीने पुलिस गिरफ्तार कर लेती है आशाराम बापू को और उसके बाद उसकी बेल पे बेल करने की कोशिश होती है। इसके बाद आशाराम बापू के ऊपर कई सारे केसेस फाइल हुए, रेप्स के, रिपीटेड रेप्स के, ब्लैकमेलिंग करके सेक्सुअल फेवर्स लेने के और पोक्सो के। पोक्सो बोलते हैं माइनर्स के साथ यदि रेप करने की कोशिश की जाती है तो उसके अंदर लगता है। उसके बाद आसाराम बापू की तरफ से कई बार कोशिश हुई कि उन्हें बेल मिल जाए, लेकिन उनके खिलाफ लड़ रहे एक वकील पूनम चंद सोलंकी ने यह एक बार भी नहीं होने दिया। उनका मानना था कि यदि एक बार ये बेल पर बाहर आए तो न जाने दोबारा कभी पकड़े जाएंगे भी या नहीं। लेकिन इस केस की हियरिंग्स के दौरान जो बहुत ही जरूरी जरूरी गवाह थे उनके ऊपर लगातार हमले होने लगे, धमकियां मिलने लगी। 2014 के अंदर आसाराम बापू के डॉक्टर का मर्डर कर दिया गया। उनके कुक अखिल गुप्ता और भी गवाह जैसे कृपाल सिंह, इनको 2015 में गोली मार दी गई। जोधपुर कोर्ट के अंदर केस चल रहा होता, इसी तरीके से महेंद्र और राहुल नाम के और भी गवाह के ऊपर इसी तरीके से हमला करने की कोशिश हुई, लेकिन वे बच गए और उन्होंने आसाराम बापू के खिलाफ गवाही दी। और इसी बीच जो वकील आसाराम बापू के खिलाफ केस लड़ रहा था उसके पास रुपए को लेके फेवर भी आया, रिश्वत आई। पुलिस को स्पेशल प्रोटेक्शन देनी पड़ी विक्टिम को, विक्टिम के परिवार को, वकील को और वकील के परिवार को। अप्रैल 2018 यानी पूरे 5 सालों के बाद में फाइनल जजमेंट आया कि आशाराम बापू को आजीवन कारावास दिया जाएगा। केस की सजा सुनवाई होने के बावजूद भी जो विक्टिम और विक्टिम के परिवार है उनके ऊपर खतरा मंडरा रहा था। इसी वजह से विक्टिम के फादर ने पुलिस से पुलिस प्रोटेक्शन भी मांगी। उनका मानना है कि आज के टाइम पे भी आशाराम बापू के हजारों सपोर्टर है जो कि मजबूती से इस समाज में टिके हुए हैं और वो उनको अब चैन से जीने नहीं दे रहे। movie के अंदर सब कुछ ही अच्छा हो जाए ऐसा तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता, इसलिए कुछ नेगेटिव पॉइंट्स है जो मैं आपको गिनवा सकता हूँ। movie के अंदर जहां जहां डबिंग की गई है वहां पे एहसास हो जाता है कि यहाँ पे डब हुआ है और यहाँ पे ऑन शूट ऑडियो रिकॉर्ड हुआ है। हालांकि बहुत ही छोटी सी चीजें इसे अवॉइड किया जा सकता है, लेकिन movie में कुछ कुछ जगह डायलॉग्स को लिटरली बदला गया है। शायद the Kerala story के मेकर्स से जिस तरीके से हर चीज का प्रूफ मांगा जा रहा है, उसके बाद sirf ek banda kaafi hai movie के मेकर्स ने सेफ गेम खेलने का निश्चय किया। जहां जहां उन्होंने दलीलों के अंदर अपने सोर्सेज का नाम लिया है, जैसे इस समाचार या इस जगह से या इस स्कूल से, उस जगह उनका नाम बदल दिया गया है। ये आपको नोटिस होगा एक दलील के अंदर जहां पे जागृति समाचार जागृति समाचार करके दो बार डायलॉग आता है और उसमें आपको साफ फील होता है कि जागृति समाचार अलग से रिकॉर्ड किया गया है, बहुत ही गंदी सी आवाज है और नोटिस हो जाती है। इसके अलावा movie में एक सीन आता है जिसमें Manoj Bajpayee अपने बच्चे की पिटाई करते हैं क्योंकि वो उनको बिना बताए कहीं चला गया था। उस सीन के अंदर पूरी movie के टेस्ट से अलग कैमरे को हाथ से ऑपरेट किया गया है, ये साफ झलकता है। ये इतनी बड़ी बात नहीं है, मूवीज में अक्सर ऐसे कैमरा ऑपरेट किया जाता है, लेकिन मेरे भाई जब पूरी movie स्टिल चल रही है तो वो एक सीन अलग से अखरता है, अजीब लगता है और बुरा भी लगता है। बट स्टिल ये टेक्निकल चीजों की गलतियां हैं तो आम आदमी को इनसे कुछ ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। मैं भी आम ही हूं बट यार मेरा काम है तो मुझे नोटिस हो जाती है। movie का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है movie की सच्चाई और दूसरा Manoj Bajpayee की एक्टिंग। और जब Manoj Bajpayee movie के अंदर फैसले से ठीक पहले अपनी लास्ट स्पीच देते हैं ना, और उस वक्त जो उनका बॉडी लैंग्वेज होता है, उस वक्त जो उनका कपकपाना होता है ना, वो देख के आप समझते हो कि बंदा अंदर से उस कैरेक्टर को निभाने की कोशिश कर रहा है। वहीं से आपके मुंह से निकलता है यार क्या फाइन एक्टर है ये बंदा, sirf ek banda kaafi hai. movie के डायरेक्टर हैं अपूर्व सिंह करकी या कड़की, जिन्होंने एस्पिरेंट्स और कॉलेज रोमांस जैसे कंटेंट बनाया हुआ है। और मेरे भाई मुझे नहीं पता था कि जिस बंदे ने ये बनाया है वो इस लेवल की movie बना सकता है। हल्के में नहीं ले रहा हूं पर उम्मीद से ऊपर का काम है ये। स्क्रीन प्ले एकदम टाइट है, पांच साल की कहानी को कैसे दो घंटों में दिखाया जाता है बहुत ही बढ़िया तरीके से दिखाया है। फैमिली movie तो डेफिनेटली है, रेप के केस पर बनी movie है, लेकिन रेप सीन एक बार भी क्लियर नहीं दिखाया जाता, छोटी मोटी गाली गलोच भी नहीं है। यदि मैं अपना फाइनल स्टेटमेंट दूं sirf ek banda kaafi hai movie के लिए, तो मैं ये दूंगा कि देखो एक फैमिली movie है जिसे आराम से फैमिली के साथ देखा जा सकता है। asharam bapu के केस से इंस्पायर होकर रियलिटी पे बनी है और ये हर किसी के लिए एक मस्ट वॉच movie है। इस movie को इसलिए देखना चाहिए क्योंकि सच्चाई सबके सामने आनी चाहिए और इससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। और ऊपर से Manoj Bajpayee सर की एक्टिंग सोने पे सुहागा है। यदि मैं अपने एक्सपीरियंस को रेटिंग्स में बयां करना चाहूं तो मैं रेटिंग्स दूंगा 4.1 आउट ऑफ 5। movie के रिव्यू में मजा आया तो हमसे जुड़ जाइए, कोई बात आप हमसे कहना चाहते हो तो nk tippani पर टिप्पणी करके बता सकते हैं।